नमस्वाइब दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे यूटूब चैनल टेरेस बर्ड दोस्तों आजन बात करेंगे कि हम अपने ग्रोबैक्स के लिए अपने गमलों के लिए मिट्टी किस प्रकार तयार करें क्या कॉम्बिनेशन मिट्टी की रखें कि हमारे पौदे मरे नहीं उनको न्यूट्रेंट्स के कमी ना हो और अच्छे ग्रोथ करें तो दोस्तों अगर आपने आप सभी मेरे चैनल पर भी तक नए हैं सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली सारी वीडियो आप तक इस करीब 35-40% क्योंकि पौदों की ग्रोथ के लिए सोयल बहुत जरूरी है हम अपने गार्डन सोयल को ले लेंगे 35-45% के असपास वर्मी कमपोष्ट आप ले लिजे 20% 20% वर्मी कमपोष्ट इसलिए हम लेंगे क्योंकि वर्मी कमपोष्ट मॉइस्टर को होल्ड करने में सच् है तो आपके पौदों को प्रेश को चूट काम SCP men वहारे लगते हैं हम ग्रोवाग के मिठ्टे तयार कर रहे हैं तो उसमें पानी की कम होने की वज़े से पौदे मरने लगते हैं सूखने लगते हैं तो इसलिए वर्मी कमपोष्ट जरूरी होता है तिसरे नंबर पर हम लेंगे वर्मी कमपोस्ट या कौवड़न कमपोस्ट दोनों में से आप कोई भी ले सकते हैं अगर कावड़न कमपोस्ट ले रहे हैं तो फूरी तरह से सूखी होई ओनी चाहिए नम काउडं कंपोस्ट होगा तो उसमें कुछ वैक्किरिया या कीडे मकोडे होते हैं जो कि हमारी मिट्टी को खराब कर देते हैं इसलिए आप अच्छी सूखी हुई आप बर्मी कंपोस्ट भी यूज कर सकते हैं काउडं कंपोस्ट की जगह तो जितनी मिट्टी उतनी वर्मी कंपोष्ट या काउडन कंपोष्ट एक रेशियो आप समझ लिजे कि मिट्टी और काउडन कंपोष्ट बरावर हिस्सों में लिजे उसके बाद दोस्तों हमें 5% से 10% रेत लेनी हैं अगर मोटी रेत है तो ज़्यादा बहतर है रेत का काम होता है कि जो पानी हमारे हम अपने ग्रोवैक्स में डालते हैं तो पानी इकठा नहीं होता है मौस्चर बनी रहेगी मिट्टी में पर वो पानी की वज़े से इकठा होने की वज़े से जहां मिट्टी में पानी इकठा हो जाता है वहां रूट्स को डैमेज करता है वो रूट रॉट का खत्रा बढ़ जाता है इसलिए हमें बालू प्रेत लेना है और थोड़ी सी नीम खल काम करता है फंगस रोकता है चीन्टियां या फिर जो फंगस हमारी मिट्टी में हो रहे होते उन्हें प्रिवेंट करता है इसके अलामा एक मुठी बौन मिल पाउडर बौन मिल पाउडर दोस्तों मिट्टी को उर्वरग बनाने में सहायक होता है आप चाहें तो कोई फंगल पाउडर भी इस्तमाल कर सकते हैं साफ या टाइकोडर्मा आप कोई भी एंटि फंगल पाउडर भी इस्तमाल कर सकते हैं तो दोस्तों यह कुछ तक्तों हैं जिन्हें हम मिलाएंगे अपनी मिट्टी को तयार करें इन्हें हम मिला लेंगे अच्छ पॉलिथिन या ऐसा चीज जो मिट्टी में डिकम्पोस्ट ना हुए वह हमें अपने यदियान रखना पानी रुके नहीं जब करोंton में पानी डालते हैं थो पानी में पूरी नीचे तक जाना चाहिता है कुए मिट्टी हमारी ऐसी होनी चाहिए कि हम पानी जब भी डाले तो पानी उपर सचह पर रूका ना रहे बल्कि नीचे तक जाय और ढ्यंच होल से समय बाहर आना चाहिए है कि प्रशान रखना इस प्रकार त्यार करनी है कि प्राइवUh की अपानी के लिए यह मैंने सिर्फ आप लोगों को समझाने के लिए एक ट्रे में बनाया बाकी का जब मैं अपने गमलों के लिए मिट्टी पूरी तरश त्यार करूंगा तो उसका भी एक छोटा वीडियो आप लोगों के साथ साज़्ा करूँगा धन्यवाद दोस्तों अगर वीडिय स्थेर सबस्वाइब दिरूए गया।